How to add social share in a website without coding? आप देख सकते हैं मेरे left side में WhatsApp, Facebook, Twitter, Pinterest and अगर मैं plus के option पे क्लिक करता हूँ तो काफे सारे मेरे पास social shares के options दिख जाते हैं जो की बहुत easy है क्रेट करना है और मैंने without any coding skills इनको बनाया अगर मैं join our WhatsApp group पो और update जो की right corner में है इस पे yes please पे लिक करता हूँ तो मैं अपने WhatsApp group में redirect हो जाता हूँ With this method मैंने 45% returning visitors अपनी website पे गेंगे हैं मतलब मेरे website पे 45% जो users हैं वे return मेरी website पे आते हैं क्योंकि मैं उनका backup लेकर रखता हूँ WhatsApp के दुरू और वो इसको कफी जादा share करते हैं इस social share plugins से तो आये start करते हैं कि आप इन social share plugins को कैसे अपनी website पर add कर सकते हैं My name is Ashish and you are watching social bro 30 days how to and video series तो start करते हैं आपको सबसे पहले इस website पर जाना है addthis.com इस पर जाने के बाद आपको dashboard पर click करने के बाद आपको अपना यहां पर signing option दिखेगा लेकिन आपको अपना account create करना है तो sign up पर click कीजिए email address आपको अपने real डालना है मैं आपको logic बताऊंगा कि क्यों आपको अपने real डालना है मैं अभी हाँ एक random बना देता हूं तो just for test purpose I am creating a one two three one two three whatever one two two add the rate gmail.com ठीक है आपको अपने real डालना है उसका logic यह है कि अगर आप real डालोगे यह जो website आपको statistics देता है statistics आपका पूरा record देता है कि आपकी website से कितने shares होगे हैं अगर आप fake email डालोगे तो आप उनको record नहीं करपाऊगे या फिर आप क्या पता आप कभी access ना कर पाऊ तो इसलिए अपने genuine जो आपका email है वह यह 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 पर डालिए email address डाल दिया है मैंने password डाल दिया है country select करनी है monthly page use optional है आप select करो यह ना करो तो social share plugin जो है share button में है आपको share button पर click करना है आपको काफी सारे options यह आपर दिख जाएंगे floating inline expanding image share pop up banner slider floating के बात करें यह AMP responsive है mobile के अगर हम look की बात करें तो देखो कितना अच्छा attractive look है inline जो है inline article के अंदर लगाने के लिए है expanding side में आपको यह दिखी रहा है image share images के अंदर आता है यह pop up है pop up उन लोगों के लिए best है जिनकी website एक ऐसी है जिनको लोग खुद share करते हैं मतलब लोग उसको share करते हैं आपका indirect रह रिखाता है then you go for pop up वरना आपकी अगर एक normal website है एक normal blog है तो आप pop up पे मत जाईए क्योंकि pop up जो है आपका visitors ratio काफी जादा कम कर देता है मैं recommend करूंगा floating floating पे जाने के वाद आपको just में हिसाब से add it या remove कर सकते हैं अगर मैं चाहूं तो Pinterest remove कर सकता हूं मैं चाहूं तो add more service पे क्लिक करके जो चाहे वो add कर सकता हूं let's suppose I add LinkedIn तो यह मेरे पास option आ जाएंगे लेकि मैं recommended पे क्लिक कर देता हूं अगर आपको modify करना है तो आप यहां से कर सकते है activate tool पे क्लिक कर रह है उसके बीच में आप कहीं भी score को डाल दीजिए विजिट्स में जाके डाल दीजिए अगर आप wordpress user है लेकिन अगर आप blogger में कर रहे हैं तो आपको blogger में बता देता हूं आपको क्या करना है just simple simple layout में जाने के बाद आपको simple simple sorry theme में जाना है theme में जाने के बाद आपको add it h html पे click कर रहे है add it html पे click करने के बाद जहां पर आपका body tag start होगा ठीक है हम थोड़ा सा नीशे जाते हैं आपको देखने को यहाँ पर देखे कर थोड़ा दिहान से देखेगा आपको समझ में आएगा यह tag यहाँ खतम हुआ है head tag close हुआ है body tag start हुआ है body tag start होती ही देख कर दिया पाकि आप यहाँ से add new tool पे click करके other tools पी add कर सकते है follow button आपको अगर instagram facebook अपने other social media accounts पे follow कराना हूँ then आप इसको use कर सकते है related post मतलब जो related post है उनको recommend करने के लिए आप इसको use कर सकते है list building यह best है अगर आपको अपना email का backup बनाना है email subscription तियार करना है लेकिन email marketing का यह अगर आप अपना WhatsApp ग्रूप में जितने भी बन्दे आइड होंगे जितने भी बन्दे वाटसप ग्रूप में आएंगे आप जैसे को notification डालेंगे आपकी website पर एड़ाइड हो जाएंगे तो link promotion is the best in my opinion and website टिप जार यहाँ पर आप अपना PayPal बग्यर एक tip के लिए add कर सकते है ठीक है यह सारे social share tools हो गए यह मैंने event blogging पर भी work करना start कर दिया 26 January Republic Day के लिए I got 1033 visitors in Chrome just easy way है event blogging की video आपको description में मिल जाएगी best way है अगर आपको अपने visitors increase करने है अगर आपको वीडियो पसंद रहिए hit the like button comment below and subscribe करना मत बोलना thanks for watching